हेलो स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग। आज के क्लास में हम आप लोगों को Integration में एक्सरसाइज 7.5 पढ़ाने जा रहे हैं, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण एक्सरसाइज है ये। इसे आप लोग ध्यानपूर्वक समझें। इसमें तरह तरह के हम क्वेश्चन सिखाएंगे, इसमें जो भी फार्मूले होंगे उसको सिखाएंगे। ठीक है स्टूडेंट, देखिए स्टूडेंट, पहला क्वेश्चन है integration x upon x plus one into x plus two d x. ठीक है, तो स्टूडेंट इस क्वेश्चन को करने के लिए सबसे पहले ध्यान दें, जो ये फ्रैक्शन भिन्न के रूप में जो ये वेरिएबल मैंने आप इक्वेशन लिखे हुए हैं, इसे पहले हम खंड में डिवाइड करेंगे, तोड़ेंगे, है ना, खंड करेंगे। अब वो खंड तभी तो हो पाएगा क्योंकि इनटू में है ये, है ना। तो सरलीकृत करने के लिए पहले इसको अलग-अलग पार्ट में बांटेंगे। अलग-अलग पार्ट में स्टूडेंट बांटने के लिए एक फार्मूला है, एक रूल है, जिसका नाम है पार्शियल फ्रैक्शन, यानी आंशिक भिन्न में तोड़ना। नाम ही उसका है आंशिक भिन्न, है ना। आंशिक भिन्न छोटे-छोटे में खंडों में, भिन्नों में तोड़ना है। तो सबसे पहले इसको लगाने से पहले हम आपको आंशिक भिन्न सिखाते हैं, जिसको इंग्लिश में पार्शियल फ्रैक्शन कहते हैं। देखिए सबसे स्टूडेंट कैसे करते हैं, तो Integration बाद में करेंगे, पहले इसका पार्शियल फ्रैक्शन करेंगे। देखिए x upon x plus one into x plus two है। तो ये पार्शियल फ्रैक्शन का रूल ये है कि constant term A B C वगैरह ले-, लेते हैं इस प्रकार से। तो देखो ए अपान, फिर ये पहला फैक्टर जो है वो इसके नीचे लिख देंगे, फिर प्लस करके सेकंड बी लिख करके सेकंड फैक्टर जो गुणनखंड है वो लिख देंगे, इस प्रकार से एक्स प्लस टू। इसी प्रकार स्टूडेंट अगर और खंड होता तो आगे प्लस करके सी लिख देते, है ना, आगे और होता डी लिख देते। ठीक है, इसमें पांच रूल हैं स्टूडेंट पार्शियल फ्रैक्शन के। इसमें पहला रूल जो कि Integration में पहला ये इस प्रकार से दिया हुआ है, तो वो बता रहा हूँ। इसी में और भी आएंगे, अगर स्क्वायर हो जाता तब उसमें क्या रूल लगेगा वो बताऊंगा। फिर अंदर अगर एक्स स्क्वायर प्लस हो, माने क्वाड्रेटिक इक्वेशन टाइप का हो, तो उसके लिए रूल बताऊंगा पार्शियल फ्रैक्शन करने का। इसी में अगर द्वितीय जैसे लिख दिया हो A x square plus B x plus C type का हो, तो उसको पहले फैक्टर बनाऊंगा, फिर उसका ए बी सी में करेंगे। तो इस पांच छः रूल हैं, वो सब नियमों को मैं धीरे धीरे समझाऊंगा क्रम से। पहले इसमें देखिए जो इस क्वेश्चन में है, ठीक है। तो इस प्रकार से ए और अपान एक्स प्लस वन पहला खंड जो था, और प्लस करके b upon x plus two, और जो वेरिएबल एक्स उससे कोई मतलब नहीं, वो अपने उससे लिखेंगे, इस प्रकार से लिखेंगे, है ना। तो फिर ये इसको अब एलसीएम ले लेंगे। देखिए तो ये होगा क्या, x plus one into x plus two, ये हो जाएगा। अब स्टूडेंट ध्यान दें, ये एक्स प्लस वन से एक्स प्लस वन कैंसिल हो जाएगा, ये इसका ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो a into x plus two, फिर प्लस ये कैंसिल होगा, ये बचेगा बी, तो b into x plus one. ये जो स्टूडेंट कर रहा हूँ इसको क्या कहते हैं, पार्शियल फ्रैक्शन। ध्यान दीजिएगा, पार्शियल फ्रैक्शन, जिसको कहते हैं आंशिक भिन्न, आंशिक भिन्न, ठीक है। इस प्रकार से आंशिक भिन्न इसका किया जाता है, दो या दो से अधिक पार्टों में तोड़ा जाता है अब पार्शियल फ्रैक्शन के द्वारा। ये हो गया। अब ये इसको लिखते जाएंगे एक बार, x upon x plus one into x plus two, ठीक। अब स्टूडेंट क्या करेंगे इसके बाद देखिए, ये, ये तो एलसीएम कर चुके हो, तो x plus one x plus two इधर भी है और वही चीज़ इधर भी है, तो इसको कैंसिल कर दीजिए। तो जितना बचा हुआ है x is equal to a into x plus two plus b into x plus one, ये बचा हुआ। अब इसमें ध्यान, ध्यान दीजिए, दो ये फैक्टर है, इसमें x plus two है, इसमें x plus one है, क्रमशः क्रमशः इन्हें जीरो के बराबर बनाएंगे। एक बार इसको जीरो के बराबर, एक बार इसको जीरो के बराबर बनाया जाता है, तो आसान रहता है। वैसे तो इसको अगर तोड़ देंगे फिर आप गुणांक की तुलना करके, एक्स के गुणांक की तुलना और फिर कांस्टेंट की तुलना करके भी कर सकते हो, लेकिन ये ज़्यादा इजी रहेगा। तो इसको जीरो बराबर करेंगे तो x plus two is equal zero, इसलिए क्या हो जाएगा, इसलिए then implies x is equal to minus two हो जाएगा, है ना। ये उधर जाएगा माइनस टू, इसको पहले जीरो बना रहा हूँ, एक बार एक बार इसको बनाऊंगा, अगले बार इसको बनाऊंगा, ध्यान दीजिएगा। तो अब ये जो माइनस टू आया, इस हर जगह इसको रख देंगे, रखिए जहाँ जहाँ यक्स हो वहाँ माइनस टू, ये माइनस टू रख दिया इज इक्वल टू, यहाँ स्टूडेंट रखोगे या माइनस टू, ये पूरा जीरो, क्योंकि इसको खुद ही हम जीरो बनाए हैं, ये टोटल जीरो बन जाएगा, ये जीरो लिख दिया। ये प्लस बी इंटू एक्स में कितना है माइनस टू और प्लस वन हो जाएगा, तो कितना हुआ ये, ये हट जाएगा माइनस वन, ये बी है तो माइनस बी हो जाएगा, ठीक है। इधर माइनस टू, तो माइनस से minus minus cancel out, then implies b is equal to two. तो जो ये कांस्टेंट ए बी और ए माने हैं उसका मान एक निकल आया, इस प्रकार से पार्शियल फ्रैक्शन होता है। तो ये बी निकल आया। अब ए का मान चाहिए, तो ए का मान जाने के स्टूडेंट देखो, अब आप समझ लीजिए जब इसको आप जीरो बनाए हो तो ये वाला बचा है तो इसमें से बी निकल आया, अब इसको जीरो बराबर करूंगा तो ये जीरो बन जाएगा तो ए निकल आएगा, ठीक है। फिर again x plus one is equal to zero, then implies x is equal to minus one. तो सब जगह रख दीजिए इसमें, इसको चाहे नंबर वन मान लीजिए आप, ठीक है। तो एक्स में माइनस वन, ये minus one is equal to, यहाँ एक्स माइनस वन रखेंगे तो माइनस वन और प्लस टू, दो में से एक घट जाएगा, एक बचेगा, ए से गुणा कराओगे तो ए हो जाएगा, ठीक है। अब इसको जीरो हो जाएगा, तो टोटल जीरो जीरो, क्योंकि इसको एक्स प्लस वन ही जीरो है तो टोटल जीरो बन जाएगा। इसमें से ए क्या निकल आया माइनस वन, इसलिए a is equal to minus one. तो ये कांस्टेंट, ये एक कांस्टेंट, दोनों कांस्टेंट की वैल्यू ज्ञात हो गई। अब इसी को स्टूडेंट यहाँ भर देंगे इसमें, ठीक, इसमें रख देंगे, इसलिए करके इसमें रखेंगे हम, तो ये ए ए में कितना है माइनस वन, तो minus one upon x plus one, और बी में कितना है टू प्लस करके two upon x plus two, दो पार्ट जो इंटू में लिखा है दो पार्ट में बढ़ गए। अब इसका Integration कर लेंगे तो आसानी पूर्वक हल हो जाएगा। समझ लो स्टूडेंट, बात समझ में आ गई पार्शियल फ्रैक्शन। तो पार्शियल फ्रैक्शन का पहला रूल है ये, इसमें कई रूल है, जैसे क्वेश्चन में आते जाएंगे वैसे वैसे हम रूल बताते चलेंगे आप लोगों को, ठीक है। इसको मिटा दो स्टूडेंट, समझ में आ गया ठीक से। तो इसके आगे देखिए ए और बी की वैल्यू ज्ञात हो गई है, है ना, तो उसको लिखना है यहाँ पर। हम्म, देखिए स्टूडेंट, अब यही मैं लिख देता हूँ, इसलिए अब ये पूरा मान लिख देता हूँ यहाँ पर, x upon x plus one into x plus two is equal to a, a का मान माइनस वन है तो minus one upon x plus one, b का मान टू है तो plus two upon x plus two. इस प्रकार से इसका Integration करना माने इसका Integration करना, अलग अलग दोनों कर लेंगे, डी एक्स लिखते जाएंगे, इस प्रकार से हो। ठीक है स्टूडेंट, समझ में आ रही सारी बातें, ठीक है। तो देखो ये इनटू में था, दो पार्ट में हो गया ना, अब सरल हो गया। अब आप इसका Integration कर लेंगे। तो स्टूडेंट Integration का आप रूल जानते हैं, इसमें इस टाइप में अगर डिनोमिनेटर का डिफरेंशियल करें न्यूमरेटर में मिल जाए तो क्या करते हैं, डिनोमिनेटर को लाग में लिख दिया जाता है। अब या इसको आप पुट भी करोगे तो वही बात आ जाएगी। रही बात ये माइनस है, माइनस आप बाहर कर लीजिए, तो स्टूडेंट इसका हो जाएगा कितना, माइनस बाहर किया तो इसका डिफरेंशियल एक होगा ना, तो वो पर मिल जाएगा एक, माइनस को हमने बाहर कर दिया तो सीधे लिख देंगे लॉग एक्स प्लस वन, ठीक है। लॉग है तो मार्क कर दीजिएगा, चाहे अगले बार करिएगा। प्लस यहाँ आप देखिए नीचे का डिफरेंशियल करेंगे एक आएगा तो एक तो मिल जाएगा, दो आप बाहर कर लीजिए, दो बाहर करेंगे तो एक मिल जाएगा, इसको भी लॉग में लिख देंगे लॉग एक्स प्लस टू, ठीक है। अब इसके बाद ये ध्यान दें, ये प्लस में है तो प्लस को पहले लिखिए, माइनस को बाद में करिए, क्योंकि माइनस लॉग में नीचे हो जाता है। और एक चीज़ और ध्यान दीजिए स्टूडेंट, ये जो कोफिशिएंट में गुणांक में है लग, इसको पावर में लगा सकते हो कि प्रॉपर्टी आप जानते हो लॉग की, आपको पिछले वीडियो बताया भी है लॉग में। तो क्या हो जाएगा, इसको पहले लिख देता हूँ मैं, तो क्या लिखूंगा, लॉग एक्स प्लस टू का स्क्वायर लिख दूंगा, क्योंकि log m to power n रहे तो एन पहले हो जाता है, तो उतने हो जाएगा ये। और स्टूडेंट ये माइनस एक बार मैं लिखे दे रहा हूँ, into minus log x plus one. अब इसके बाद हो जाएगा लॉग, आप जानते हो log m minus log n हो तो क्या होता है, log m divide by n, है ना। तो ये एम कहें काम करेगा, एन का काम करेगा, इसका मतलब एक्स प्लस टू का square divide by x plus one. अब इसके माड लगा देंगे, है लॉग हमेशा माड में चलता है क्योंकि पॉजिटिव के लिए डिफाइन है, नेगेटिव डिफाइन नहीं है। अब प्लस सी कांस्टेंट हर बार लगा दिया जाता है। इस प्रकार से इसका Integration स्टूडेंट ये हो गया।
ठीक है, एक्स प्लस टू का स्क्वायर लॉग में लॉग एक्स प्लस टू का square divide by x plus, खोलोगे फिर हो जाएगा लॉग ये, अब माइनस करके लॉग एक्स प्लस वन हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, इस प्रकार से समझ लीजिए। तो इस समझ में आ गया होगा, पहला क्वेश्चन है ये एक्सरसाइज 7.5 का, समझ लीजिए। अब दूसरा क्वेश्चन चल रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर टू देखिए। क्वेश्चन नंबर टू है integration one upon x square minus nine d x. ठीक है स्टूडेंट, इसको करना है। वैसे तो आप इसके लिए एक रूल और पहले भी पढ़ चुके हैं, इसके पहले वाले में कौन सा rule, integration one upon x square minus a square d x हो तो क्या होता है स्टूडेंट बता सकते हो आप लोग? One upon two a log x minus a divide by x plus a, है ना, तो वहाँ से ऐसा कर सकते हैं। ठीक है, और एक इसी में आप और भी पढ़े हो कि वन अपान जब a square minus x square d x रहे तो क्या होता है, one upon two a log a plus x divide by a minus x का मॉड, ये होता है। तो यहाँ नौ नाइन है, इसको आप थ्री का स्क्वायर कर दीजिए, ये हो जाएगा integration one upon x square minus तीन का स्क्वायर डी एक्स। तो कितना हो जाएगा one upon two a, a मतलब तीन हो जाएगा, into log x minus three divide by x plus three का मॉड। ठीक है, इसको सिक्स लिख देंगे तो वन अपान सिक्स हो जाएगा, one upon six log x minus three divide by x plus three का मॉड और प्लस, इस प्रकार से कर दिया स्टूडेंट। ठीक है, आप इसी को फैक्टर करके एक्स प्लस थ्री और एक्स माइनस थ्री को करके उसको फैक्टर कर लीजिए, वो भी बन सकते हैं। दूसरी method, another method, integration one upon जो ये लिखा हुआ है इसको आप लिख सकते हैं x plus three into x minus three, ऐसा कर लेंगे। अब इसको सबसे पहले इसका पार्शियल फ्रैक्शन करेंगे तो क्या लिखेंगे पहले, ए अपान कितना एक्स प्लस थ्री और plus b upon x minus three, फिर एलसीएम ले लीजिए तो यहाँ हल करेंगे तो ए और बी का मान आ जाएगा, इसमें रख देंगे, है ना स्टूडेंट, तो आ जाएगा। देखो वो भी मैं कराए दे रहा हूँ आपको, यही आंसर उसमें भी आ जाएगा। ठीक है, इसको देखिए, तो ये integration का भी चाहे चिन्ह लगाइए, क्योंकि पहले इस चीज़ का फैक्टर किया और उसका पार्शियल फ्रैक्शन किया, तो कर लीजिए। तो कितना होगा x plus three into x minus three, ये कैंसिल आउट तो a into x minus three, इसमें ये कैंसिल तो b into x plus three हो जाएगा। दोनों रूल समझ लीजिए आप लोग। अब देखिए, अब से ये इससे कट ही जाएगा, ठीक है ना, तो क्या बचा है वन, है ना, क्योंकि वन बचेगा यहाँ पर। अब आप एक बार इस फैक्टर को जीरो करेंगे, एक बार इस फैक्टर को जीरो करेंगे, तो इसको जीरो बराबर करेंगे तो क्या मिलेगा यहाँ से यक्स, यहाँ लिख देता हूँ इसको जीरो, यानी यक्स माइनस थ्री बराबर जीरो, इसका मतलब यक्स बराबर थ्री हो जाएगा, तो इस ये जीरो बन जाएगा, तो यहाँ वन है ही लेफ्ट में, राइट ये जीरो हो गया, तो बी है उधर, और यक्स में कितना है तीन है, तो तीन ये मिल जाएगा, तीन तीन छः, तो सिक्स हो जाएगा, six b, then implies b बराबर वन बाई सिक्स, ठीक है। ये देखो यहाँ वन बाई सिक्स आ रहा है, है ना, तो बी की वैल्यू जो कांस्टेंट यहाँ है, यहाँ वन बाई सिक्स भर देंगे। अब ए का मान चाहिए, तो ए का मान चाहिए तो इस चीज़ को जीरो के बराबर करेंगे जीरो बन जाएगा, तो ए निकल आएगा। इसको आप ठीक समझ लीजिए। एक तो मेथड ये हुआ फार्मूला के द्वारा, है ना, एक दूसरा ये है पार्शियल फ्रैक्शन के द्वारा, दोनों आप समझ लें, ठीक है स्टूडेंट, समझ में आई बात ये। इसको मैं मिटा दूँ, ठीक, पहले वाला मेथड से जो लगाया हो वो मिटा रहा हूँ, ये सेकंड वाला लिखा हुआ है अभी। हम्म। तो अब देखिए इसी में अब एक बार मैं इसको जीरो बनाया हूँ, एक बार इसको जीरो बनाऊंगा, तो एक्स प्लस थ्री बराबर zero, then implies x is equal to minus three, ठीक है। तो इधर वन था ना, इधर वन है, तो वन इज इक्वल टू रखिए इसमें कितना, यहाँ तो यहाँ तो रखेंगे माइनस थ्री, तो माइनस थ्री और माइनस थ्री हो रखेंगे तो माइनस सिक्स हो जाएगा, तो माइनस सिक्स ए हो जाएगा। और इस चीज़ को जीरो, क्योंकि जीरो माने ही हो, तो प्लस जीरो, तो यहाँ से ए का मान निकल आया कितना, माइनस वन बाई सिक्स, मैं भाग कर दोगे तो ए का मान और ये बी का मान दोनों निकल आए। अब इसी में रख देंगे, इसलिए करके, इसलिए अब ध्यान दें, इसी क्या करेंगे ना, तो मैं यही लिखे दे रहा हूँ, ठीक है ना। तो सबसे पहले आपने इसको तोड़ा था किसमें, one upon x plus three into x minus three, इस प्रकार से तोड़ लिया, इज इक्वल टू, अब इसका पावर से फ्रैक्शन करके आ गया ना, ए, ए में कितना है माइनस एक बटे छः, तो माइनस वन बाई सिक्स, फिर कितना हो जाएगा one upon x plus three, I integration में लगाते चाहिए, एक बार में दोनों काम हो जाए। अब बी वाले में कितना आया एक बटे छः, तो प्लस वन अपान सिक्स करके इंटीग्रेशन इसको बाहर कर लेंगे तो ये कितना हो जाएगा one upon x minus three d x, ठीक है। ये देखिए एक ए में लिख दिया, एक्स ए अपान इतना हुआ, ये हो गया। बी, बी की वैल्यू लिख के दिया, बाहर कर दिया, उसको कांस्टेंट हो है इसलिए बाहर कर दिया, ठीक है, ये हो गया। अब इसका इंटीग्रेशन करना मतलब इसका करना, तो माइनस वन बाई सिक्स, अब इसको कैसे करोगे, आप जानते हो कि नीचे का डिफरेंशियल ऊपर मिल जाए तो नीचे को लाग में लिखा जाता है, तो कितना हो जाएगा लॉग एक्स प्लस थ्री, इसमें कितना जाएगा one by six log x minus three, क्योंकि इतना इसका भी डिफरेंशियल ऊपर एक मिल रहा है, ठीक है, ये हो गया। अब वन बाई सिक्स दोनों से कॉमन है तो कॉमन कर लीजिए, ठीक। तो पहले पॉजिटिव को लिख दीजिए फिर निगेटिव को। तो ये लॉग में है तो ये ये माइनस होने के नीचे हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा log x minus three divide by x plus three का मॉड। अब प्लस सी जोड़ दीजिए, यही पहले वाले में था मेथड में, यही दूसरे वाले में आ गया है ना। इस प्रकार से स्टूडेंट दोनों तरीके से समझे रहिए, हाँ, जहाँ जैसे आपके समझ में आवे, आपके सरल लगे उस ढंग से करिए, ठीक है। प्रकार से अब ये बात समझ में आ गई ठीक से। अब अगला क्वेश्चन देखिए, इसको मिटा रहे हैं स्टूडेंट, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड। क्वेश्चन थ्री है integration three x minus one divide by x minus one into x minus two into x minus three, ये है integration. अब देखिए स्टूडेंट, नीचे जो है डिनोमिनेटर में तीन फैक्टर है। अब ये तीन फैक्टर है तो इसको सबसे पहले फैक्टर को है तीन टर्म में डिवाइड करेंगे, बांटेंगे उसको, तो जिसे हम पार्शियल फ्रैक्शन के द्वारा करेंगे, है ना, तभी ये बन पाएगा। और हम आपको एक सुपर शॉर्ट ट्रिक भी स्टूडेंट बताएंगे आज ही इसी वीडियो में, हम आपको सुपर शॉर्ट ट्रिक बताएंगे, क्योंकि एग्जाम में, कंपटीशन वाले एग्जाम में आप इतना बड़ा मेथड नहीं लागू करेंगे, तुरंत हो जाए विद इन टू या थ्री सेकंड में, वो भी मेथड इसका बताएंगे हम, ठीक है। पहले इसका इस पूरा विस्तार से समझ लो तब फिर बताऊंगा, ठीक। देखिए तो इसके लिए सबसे पहले पार्शियल फ्रैक्शन लगाने जा रहा हूँ। अच्छा, पार्शियल फ्रैक्शन एक चीज़ और ध्यान दीजिए, थोड़ा समझते चलिए, आप लोग हो सकता है इसके पहले एलेवेंथ में पढ़े हों पार्शियल फ्रैक्शन। तो पार्शियल फ्रैक्शन की रूल ये है स्टूडेंट, सबसे पहले डिनोमिनेटर में जो वेरिएबल दिया हो उसका पावर न्यूमरेटर के पावर से अधिक हो, नीचे डिनोमिनेटर का अधिक हो और न्यूमरेटर का पावर कम हो। क्यों? अर्थात ऐसा कह लीजिए भाग ना जा सके। क्यों? ऊपर जब पावर कम होगा नीचे पावर ज़्यादा होगा तो भाग नहीं जाएगा। अगर ऊपर पावर ज़्यादा होगा वेरिएबल का और नीचे पावर कम होगा वेरिएबल का तो, तो भाग चला जाएगा। तो सबसे पहले ये खास बात है पार्शियल फ्रैक्शन में कि ऊपर पावर कम रहे और नीचे पावर ज़्यादा रहना चाहिए, तब उसमें पार्शियल फ्रैक्शन लगाएंगे।
अब अगर ऐसा नहीं है, पावर ऊपर ज़्यादा है नीचे पावर कम है, तो पहले डिवाइड करेंगे, भाग करेंगे ना, भाग करके पावर को छोटा कर लेंगे, ऊपर का पावर छोटा करेंगे नीचे का पावर ज़्यादा कर लेंगे, तब फिर पार्शियल फ्रैक्शन लगाएंगे, वो भी बताएंगे आपको। तो देखो स्टूडेंट, यहाँ एक्स में पावर कितना वन है और नीचे पावर समझिए, अरे एक्स यहाँ एक पावर, यहाँ एक पावर, यहाँ एक पावर, तीनों मल्टीपल में है तो पावर कितना हो, एक्स पावर थ्री हो जाएगा, गुणा करा देंगे तो, तो नीचे पावर ज़्यादा हुआ, मतलब इस कहने का मतलब ये उचित भिन्न है, ये प्रॉपर फ्रैक्शन है, पार्शियल फ्रैक्शन करने योग्य है, इसलिए हम सीधे पार्शियल फ्रैक्शन लागू करेंगे। देखिए फिर करता हूँ सबसे पहले three x minus one divide by x minus one into x minus two into x minus three. इसको पहले हम फैक्टर करेंगे, तो तीनों एक ही पावर का है तो बिल्कुल सरल वाला फैक्टर जो पहले बता चुका हूँ, x minus one plus b constant है मान लेंगे, एक्स माइनस टू, फिर आगे बढ़ जाएंगे c upon x minus three. ठीक है, ये पार्शियल फ्रैक्शन आप सीख रहे हो, इस पार्शियल फ्रैक्शन के द्वारा इनको तोड़ना। आप सीधे एलसीएम ले लीजिए, तो x minus one into x minus two into x minus three. अब इसमें देखिए एक्स माइनस वन से भाग करें कट जाएगा, ये दोनों बचेंगे। आप लिखेंगे यहाँ पर a into x minus two into x minus three, फिर प्लस इस वाले में एक्स माइनस टू वाले कटेगा, ये और ये बचेगा, बी के साथ गुणा कर लीजिए, b into x minus one into x minus three, फिर प्लस अब इस बार एक्स माइनस थ्री कैंसिल हो जाएगा, ये दोनों बचेंगे, तो c into x minus one into x minus two, ये जाके हो गया। और इधर जो बचेगा डिवाइड में स्टूडेंट, तो ये तो कट ही जाएगा इससे ना, ध्यान दीजिएगा। तो कितना बचा, यानी देता हूँ थ्री एक्स माइनस वन, ठीक, डिनोमिनेटर में दोनों पक्ष काट दिया, ठीक है, ये हो गया। अब इसमें ध्यान दें, जो ये फैक्टर हैं क्रमशः इनको जीरो के बराबर हम बनाएंगे। चलिए शुरू करिए, यही शुरू करता हूँ, है ना। सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, एक्स माइनस टू बराबर, जो एक एक करेंगे एक बार में, दो इकट्ठा दोनों नहीं करेंगे, एक्स माइनस टू बराबर जीरो, देन इम्प्लाइज एक्स बराबर टू। तो इस इक्वेशन में जहाँ जहाँ वेरिएबल एक्स है वहाँ दो बैठा दीजिए, करिए इस काम को। तो दो रखेंगे तो तीन दूनी छः हो जाएगा, और एक कम है माइनस हो जाएगा तो फाइव हो जाएगा, इज इक्वल टू, ठीक है, यह है ए इसमें। अच्छा, इसको तो जीरो माने ही हो तो ये पूरा जीरो बना देगा, तो इसको तो जीरो भर दीजिए। यहाँ देखिए एक्स में टू, टू भरेंगे तो टू में से वन गए, अब इसको समझिए, यहाँ देखिए टू में, टू में से थ्री घटाओगे तो माइनस वन आ जाएगा, ध्यान दीजिएगा। तो ये माइनस वन हुआ, इससे क्या मिलेगा, तो मैं लिखते चल रहा हूँ, माइनस वन मिलेगा, टू रखोगे तो ऐसे क्या मिलेगा, वन मिलेगा, तो गुणा करो माइनस वन, अब बी से गुणा तो माइनस बी हो जाएगा, यहाँ से मिल गया माइनस बी। इसको आप ध्यान दें, ठीक समझे स्टूडेंट। टू रख दिया तो माइनस हो जाएगा, बड़ा है तो माइनस हो जाएगा, यहाँ प्लस रहेगा तो गुणा करें माइनस हो जाएगा। यहाँ देखिए, यहाँ भी एक्स माइनस टू जीरो है, जीरो टू रख दोगे तो जीरो बन जाएगा, तो ये भी जी आपका जीरो हो जाएगा। इस प्रकार स्टूडेंट ये जीरो, तो सीधे माइनस इधर कर दीजिए तो बी की वैल्यू ज्ञात हो गई, बी इज इक्वल टू कितना हो, माइनस फाइव। एक आंसर बी का मान, एक कांस्टेंट बी का मान आ गया। अब आगे चलें, इसको जीरो बना, अब इसको जीरो बनाना शुरू कर दीजिए, एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो, देन इम्प्लाइज एक्स बराबर थ्री हो जाएगा।
ठीक है स्टूडेंट, अब ये वाले जीरो बना रहा हूँ। अब रखिए जहाँ जहाँ यक्स है वहाँ तीन रखेंगे, तो ये रखेंगे तीन त्रिकाई नौ में से एक घट जाए कितना होगा आठ, लेफ्ट में आठ हो गया। राइट में चलिए, इसको तब जीरो बराबर माने हो तो पुनः जीरो हो जाएगा, ये जीरो लिख दिया। इसमें आइए, इसमें भी एक्स माइनस थ्री है जो कि जीरो के बराबर हो जाएगा, तो बी भी जीरो हो जाएगा, पूरा टोटल जीरो हो जाएगा। इसमें आइए, एक्स में तीन रखेंगे, ये जीरो नहीं हो पाएगा, तीन रखेंगे, तीन में से एक गए तो यहाँ दो मिलेगा, या तीन में से दो गए एक मिल जाएगा, है ना, दो एक अन्नम दो, तो सी से गुणा करेंगे तो इसका मतलब टू सी हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, ये हो गया। तो टू से काट दे, टू फोर जा दो चौको आठ हो जाएगा, तो सी बराबर कितना आ गया, फोर आ गया, तो सी भी आ गया। जो कांस्टेंट माने हो उसी को आ जाएगा, वो इसमें रख दोगे फिर इसका Integration कर लीजिए, रूल है इसका। ठीक है, समझ में आ रहा होगा सारी बातें। अब अब बी का निकाल लिए आप, और बी निकल आया, सी निकाल, ये चाहिए तो आप कितने फैक्टर का जीरो बना चुके हो, इसको बना चुके, इसको बना, ये नहीं बना अभी एक्स में, अब एक्स माइनस वन को जीरो बना लोगे। तो चलिए इसके आगे लिखता हूँ, यहाँ जगह नहीं है, इसको मिटा दूँ। ठीक है स्टूडेंट, इतनी बात पहले समझ लीजिए आ गई होगी। ठीक है, तो इसको आप उतार लीजिए ठीक से, है ना, आगे यहाँ कर देता हूँ, यहाँ भी जगह नहीं स्टूडेंट, इसको मिटाना ही पड़ेगा। ठीक है, ठीक, तो मैं यहाँ ये मिटा रहा हूँ, लेकिन बी की वैल्यू कितनी आई, बी का मान, बी का मान कितना आया है, जब दो रखे हैं फाइव, तो माइनस फाइव आया ना, ध्यान दीजिएगा बी का मान माइनस फाइव। अब इसके बाद एक्स माइनस वन बराबर zero, then implies x equal to one, रख डालिए सब जगह वन, तो वन रखेंगे तीन, तीन इक्यानम तीन, ठीक है, तीन में के एक घट जाएंगे दो हो जाएगा। यहाँ ये एक रखोगे तो एक माइनस वन मिल जाएगा, यहाँ से एक रखोगे तो माइनस दो मिल जाएगा, गुणा करोगे माइनस में प्लस बन जाएगा, ये टू ए हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ ये जीरो है तो पूरा जीरो बन जाएगा, इसमें भी ये जीरो है तो ये भी जीरो हो जाएगा, तो यहाँ से ए बराबर दो से दो कट भी जाएगा, तो ए बराबर वन आ गया। इस प्रकार से तीनों मान प्राप्त हो गए। ठीक है, यही है स्टूडेंट पार्शियल फ्रैक्शन करना। ठीक, तो अब इस मान को यहाँ रख दिया जाए, फिर उसका Integration कर लिया जाए। ठीक है, समझ में आ गई बात ये। तो ये मान को अब हम यहाँ मिटा करके यहाँ रख रहे हैं सीधे यहाँ। ठीक है, इसको मिटा रहा हूँ, तुम लोगों के पार्शियल फ्रैक्शन समझ में आ गया होगा सारी बातें। इस प्रकार से और जो तीन चार मेथड है वो सब मैं बताऊंगा धीरे धीरे करके क्रम से, जैसे जैसे क्वेश्चन में आते जाएंगे वो सब मैं बताता चलूँगा। तो एक के स्थान कितना भरोगे, एक के स्थान वन आया है तो यहाँ भर दीजिए वन, आप अगले लाइन में कर लीजिएगा, हम इसमें कर दें। बी की वैल्यू कितनी आई आप लोग बताइए, माइनस फाइव आया था ना, तो स्टूडेंट माइनस फाइव है, यहाँ प्लस का माइनस कर लेना आप, ये माइनस फाइव यहाँ लिख देता हूँ, ये बी हो गया। सी कितना है फोर, ये सी के स्थान में क्या कर दे फोर।
इस प्रकार से स्टूडेंट फैक्टर आपके बन गए। देखो ना, एक one term, two term, third term, तीन टर्म बन गया, यही इसी की आवश्यकता थी। अब बिल्कुल सरल हो गया। मतलब किसी प्रकार जितने भी जटिल फंक्शन दिए रहे, जितने भी जटिल माने एक प्रकार से इक्वेशन दिए रहे, फ्रैक्शन दिए रहे, उसको बिल्कुल सिंप्लीफाई कर लिया अलग अलग टर्म में तोड़ करके। अब इसका Integration करना मतलब इसका Integration करना, ठीक है। अब ये मान लीजिए वही चीज़ें लिखा है, फिर ऐसे Integration लगा देता हूँ, ठीक है, इसको करके, तो यहाँ Integration, यहाँ Integration और यहाँ सब Integration कर लीजिए, अब हल को हल कर लीजिए। हम्म। तो देखिए स्टूडेंट कितना आया, नीचे मिल रहा है ऊपर डिफरेंशियल, तो सीधे आप जानते हो एक्स माइनस वन हो जाएगा, चाहे मार लगाते चलिएगा। यहाँ फाइव बाहर कर लीजिए तो लॉग एक्स माइनस टू हो गया, यहाँ फोर बाहर कर लीजिए तो फोर बाहर कर देता हूँ, एक्स माइनस थ्री हो जाएगा। अब प्लस सी जोड़ दीजिए, बस यही आंसर है। अब बहुत करना चाहते हो अगर तो इसको पाँच को आप पावर में लगा सकते हो, यहाँ चार को पावर में लगा दीजिए, डिवाइड भी कर, कर देता हूँ और थोड़ा सा, नहीं नहीं, नहीं तो इतने पर उत्तर मान लीजिए लॉग एक्स माइनस वन, इसको माड में आप कर सकते हो, ठीक है स्टूडेंट, माइनस ये रहने दीजिए। फाइव अगर ऊपर करना चाहें तो लॉग एक्स माइनस टू का पावर फाइव, ठीक है, हम माइनस को नहीं चढ़ाए ऊपर, माइनस अपने अपने स्थान पर लिखा है। फिर यहाँ फोर को ऊपर कर देता हूँ तो प्लस लाग में एक्स माइनस थ्री के पावर फोर अब प्लस सी, ऐसा कर सकते हैं। अब इसमें भी आप माड लगा दीजिए, ऐसे यहाँ माड ऐसे लगा सकते, क्लियर, ये हो जाएगा। अब स्टूडेंट और क्या हो सकता है, जैसे जानते हो लॉग की प्रॉपर्टी अगर लगाई जाए तो देखिए लॉग ये चीज़ और ये चीज़ प्लस में है तो ऊपर इंटू में हो जाएगा, और जो माइनस है वो डिवाइड में पहुंच जाएगा, तो कितना हो जाएगा एक्स माइनस वन, ऐसे करिए। फिर यहाँ कितना को एक्स माइनस थ्री का होल पावर फोर ये कर दीजिए, divide by x minus two का होल पावर फाइव है ये कर दीजिए। अब पूरे में माड आप लगा दीजिए इस प्रकार से, अब प्लस सी ठीक है, समझ में आई बात ये, इस ढंग से ये Integration है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग ठीक से समझ लीजिए पार्शियल फ्रैक्शन के द्वारा। ठीक है स्टूडेंट, समझ में बात आ गई होगी। अब अगला मैं शुरू करूँगा बताना, लेकिन उसके लिए मैं आपको ये कहा था कि एक सुपर सार्टिक भी बताऊँ कि इतना लंबी प्रोसीजर ना करना पड़े, उसको भी आप इसी क्वेश्चन को देख लीजिए ठीक से, ध्यान दीजिए। आंसर ये आया, ये मानिए आंसर, चाहे आप ये मानिए है ना, चाहे ये मानिए, तीनों सही हैं। ठीक, इसमें मार नहीं लगा, इसमें मार लगा दिया हूँ, और इसको बटे में कर दूँ लॉग की प्रॉपर्टी लगा करके। ठीक है, देखिए अब इसको मिटा रहा हूँ, देखिए अब आप इसका सुपर सार्टिक समझिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए पार्शियल फ्रैक्शन मत करिए, सुपर सॉर्टिक सुपर ट्रिक्स लिख देता हूँ। अब सुपर ट्रिक्स क्या है? शॉर्ट ट्रिक्स, ये तीन फैक्टर दिए हुए हैं, तो क्रमशः क्रमशः एक बार इसको आप जीरो समझेंगे, एक बार इसको जीरो समझेंगे, एक बार इसको जीरो समझेंगे। तो इसको अगर जीरो समझेंगे तो एक्स माइनस वन बराबर zero, then implies x equal to one, ठीक है। तो ये एक्स इक्वल टू वन इस फ्रैक्शन में वहाँ रखेंगे जहाँ पर जीरो न होने पाए। तो ये वन इसमें नहीं रख सकते क्योंकि यहाँ रख दें तो वन अपान जीरो इनफाइनाइट होगा, तो फिर निकले कैसे। इसको छोड़कर बाकी हर जगह वन भर देंगे। एक काम करें, देखें तो रखिए एक्स वन, तो वन रखेंगे, ध्यान दीजिएगा अभी ट्रिक है, तीन एक नम तीन, ठीक है, और एक घट गया तो कितना हुआ टू, ऊपर से टू हुआ। और यहाँ रखेंगे, यहाँ तो नहीं रखेंगे क्योंकि जीरो बना देगा, यहाँ रखेंगे तो वन रखेंगे जब तो कितना मिलेगा, माइनस वन मिलेगा, ध्यान दीजिएगा। यहाँ रखेंगे तो क्या मिलेगा, माइनस टू मिलेगा, तो गुणा कराएंगे तो माइनस माइनस प्लस टू, तो कहाँ नीचे है तो नीचे लिखेंगे, ये ऊपर था तो ऊपर लिखा, ये ध्यान दीजिएगा। अब स्टूडेंट जिसमें आप नहीं रखे हो, नहीं लिखे हो, एक्स की वैल्यू नहीं लगाए हो, और वो क्या हो जाएगा, वो लाग में हो जाता है। किसमें हो जाता है, लॉग, क्योंकि उसे भी समझो नीचे है और नीचे वाले का डिफरेंस ऊपर मिलता है तो लाग में लिखा जाता है, तो सीधे ये एक्स माइनस वन ये आपका हो गया। अभी दो से दो कट भी जाएगा, ठीक है, मिलाते भी जाइए, देखिए पहला आ गया। तो ये सुपर ट्रिक है, कोई परफेक्ट आप नहीं किया, इसको जल्दी से हम बता रहे हैं, बाकी तो आप दो मिनट तीन सेकंड, दो, दो तीन सेकंड में कर लोगे। फिर देखिए एक हो गया, फिर इसको समझिए, इसको जीरो गुणा मानेंगे, अच्छा बीच में प्लस लगा देंगे, प्लस प्लस माइनस लगेगा माइनस लगेगा, वो तो इनमें रखने के बाद क्या साइन आएगा उसके हिसाब चलेंगे, ठीक है। अच्छा तो अब इसके बाद क्या करोगे, एक्स माइनस टू बराबर जीरो, then implies x बराबर टू, सब जगह रख दीजिए, बशर्ते वहाँ मत रखिएगा जहाँ डिनोमिनेटर जीरो हो जाए, तो इसमें तो नहीं रखेंगे क्योंकि खुद ही जीरो बन जाएगा। यहाँ रखेंगे तो कितना तीन दूनी छः में एक कम हो जाएगा तो कितना फाइव। चलिए अभी चिन्ह नहीं लिख रहा हूँ, चिन्ह देखता हूँ क्या होगा, डिवाइड में आइए, फिर अब यहाँ रखेंगे और यहाँ रखेंगे, है ना, इसमें तो यहाँ रखेंगे दो, तो दो में से एक गए एक, यहाँ से तो एक मिल जाएगा, लिख दिया मैंने। यहाँ रखेंगे जब दो, दो में से ये तीन माइनस तो माइनस वन हो जाएगा, तो माइनस यहाँ प्लस एक, यहाँ माइनस एक, गुणा करो माइनस एक, तो ये माइनस, ये माइनस लग जाएगा। समझ रहे हो स्टूडेंट? अब डिवाइड में नहीं रह गया क्योंकि डिवाइड में एक ही एक नहीं लिखा हमने, ये बात आई समझ में, ठीक है, बात समझ में आ रही है। देखिए स्टूडेंट, देखो ये मिल रहा, देखो ये था ना, ये पाँच पावर था यहाँ पर, ये जो था मिलाते चल रहे हैं, ये हुआ। इसको थोड़ा और नीचे लिख दीजिए पाँच को, ठीक, उसके सामने गुणांक है ना ये फाइव, तो अब समझ में आई बात ये। अच्छा तो इसमें रख दिए, इसमें रखे, यहाँ रखे, यहाँ नहीं, जिसमें नहीं रखे हो वो क्या हो जाएगा, वो तो लाग हो जाएगा, है ना। लॉग एक्स माइनस टू क्यों हुआ लाग है, क्योंकि नीचे है, डिनोमिनेटर में है, आप जानते हो इसको, ठीक।
एक फैक्टर और है, वो क्या चीज़ है, एक्स माइनस थ्री बराबर zero, then implies x equal तीन हो जाएगा। तो तीन रख दोगे, यहाँ भरने रखना तीन, बाकी सब जगह जहाँ जहाँ एक्स में हो वहाँ वहाँ भर दोगे। तो तीन तरकाई नौ, नौ में से एक गए आठ, ये दिया हमने आठ, डिवाइड कर लीजिए क्योंकि बटे में है तो बटे में रखिए। तो यहाँ रखेंगे तीन, तीन में से एक गए दो, चलिए इंटू लिख देता हूँ दो यहाँ कर दिया, ठीक है। और यहाँ नहीं रखेंगे, जानते हो जीरो हो जाएगा। यहाँ रखोगे तीन में से दो गए एक, तो दो एक का नाम दो, सीधे दो हो गया, बस हो गया, ठीक है, ये हो गया। अब फिर इसमें नहीं रखोगे, ये क्या हो जाएगा, अच्छा चिन्ह प्लस लगेगा क्योंकि दोनों से प्लस तो आ रहा है। यहाँ क्या हो जाएगा, लॉग कितना, एक्स माइनस थ्री, ये हो जाएगा। अब प्लस ही जोड़ देते हो, इसको आप काट दो, दो टू फोर जा फोर। अब देखिए पूरा वही मिल गया, क्या मिला, लॉग, इसको मॉड में कर दिया, एक्स माइनस वन का mod minus five log x minus two का मॉड, है ना, अब plus four log x minus three का मॉड प्लस सी। ये स्टूडेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी हो गया, वही चीज़ है, ये केवल मेथड बदल दिया है, by short super short trick के माध्यम से हमने आपको बता दिया कि आप इस प्रकार से कंपटीशन में लगाएंगे तो आसानी पूर्वक क्वेश्चन कर ले जाएंगे, समय की आपकी बचत हो जाएगी, ठीक है, ध्यान दीजिए, ये बात समझ में आ गई है। तो कि जितने फैक्टर हों क्रमशः क्रमशः जीरो के बाद कर लेंगे और उसमें नहीं रखेंगे वो वैल्यू जिसमें जीरो बन जाए, उसको लाग में कर देंगे, बाकी एक्स में स्थान में वो वैल्यू रख करके हल कर, जो प्लस आएगा तो प्लस लिखेंगे, माइनस आएगा तो माइनस लिखते जाएंगे। अब आप चाहो तो पावर में लगा दो, जैसे ऐसे बना सकते हो उसको, तो ठीक है, इस प्रकार से कर लो। चलिए अगला देखिए, अगला ही बताऊंगा, विस्तार से ही बताऊंगा और ये सुपर शॉर्ट ट्रिक से बता दूंगा ताकि तुम लोगों को अभ्यास खूब हो जाए। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर है integration x upon x minus one into x minus two into x minus three, इसका integration स्टूडेंट। अब स्टूडेंट सबसे पहले सुपर शॉर्ट ट्रिक से बताऊंगा, सुपर, सुपर शॉर्ट ट्रिक्स, कम समय में कैसे क्वेश्चन को हल करना integration को। देखिए एक तो पार्शियल फ्रैक्शन जान गए हो, अगर पार्शियल करना है तो सबसे पहले देख लो भाई नीचे की पावर ज़्यादा है वेरिएबल में, तो कोई भाग करने का आवश्यकता नहीं, सीधे a upon x minus one plus b upon x minus two plus c upon x minus three कर लीजिएगा। फिर एलसीएम लेके तीनों फैक्टरों को बारी बारी से जीरो बना लीजिए, वैल्यू रखते जाइए तो ए बी सी का मान आ जाएगा, तीन फैक्टर बन जाएंगे, integration कर लोगे आ जाएगा। ऐसे क्वेश्चन ज़्यादातर लाग में ही आता है, जानते ही हो तुम लोग, क्योंकि नीचे रहता है ना, तो नीचे का डिफरेंस, डिफरेंस ऊपर मिल जाता है, तो नीचे को लाग में लिख दिया जाता है। तो समझिए, तो यहाँ तो हम सुपर शॉर्ट ही बता दें आप लोगों को, क्योंकि जान चुके विस्तार से, शॉर्ट ही जानो।
अब देखो स्टूडेंट इसमें करना क्या है, पहले इसको जीरो बनाएंगे, फिर इसको जीरो, फिर इसको जीरो। तो ये जब जीरो बना, ठीक, कम समय में करना है। अब मन में समझ लो सारी चीज़ें, एक्स माइनस एक्स बराबर वन हो जाएगा, तो एक्स बराबर वन सब जगह रख डालो, यहाँ रखोगे, यहाँ रखोगे, यहाँ रखोगे, ठीक, यहाँ पर नहीं रखोगे तो यक्स हम लिख देते हैं यहाँ पर ताकि समझ में आवे। तो एक्स बराबर वन हो जाएगा, then implies है ना, रखिए तो वन, वहाँ वन हो गया, ऊपर ऊपर है तो ऊपर लिखिए, यहाँ रखो वन, तो यहाँ से वन रखो तो क्या मिलेगा, माइनस वन मिल जाएगा भाई, एक माइनस दो माइनस वन, यहाँ रखोगे तो कितना माइनस दो मिल जाएगा, तो गुणा कराओगे तो माइनस माइनस प्लस तो कितना वन बाई टू है ना, ये वन है ये टू हो गया। और इसका क्या हो जाएगा, ये लाग में हो जाएगा, क्योंकि इसमें तो तुम रख, रख नहीं सकते, चाहे मार्ट लगा दो एक बार में, इसमें तो रख नहीं सकते क्योंकि इनफाइनाइट हो जाएगा टोटल, ठीक। फिर आइए, अब चिन्ह नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि हो सकता है माइनस में आ जाए, हाँ ध्यान दे आगे। अब क्या करो इसके बाद, इसको जीरो बराबर करोगे, एक्स माइनस टू बराबर जीरो, then implies x बराबर टू, रखिए सब जगह दो, लेकिन यहाँ भरना रखेंगे तो यहाँ रखेंगे तो कितना मिलेगा टू डिवाइड, क्योंकि नीचे है, यहाँ रखोगे दो, दो में से एक गए एक, यहाँ रखोगे तो दो ये हो जाएगा, यहाँ माइनस तीन माइनस एक हो जाएगा, तो माइनस एक और यहाँ प्लस एक, तो कुल मिला के माइनस एक हो जाएगा, ये माइनस लगा दिया, ये कर बटे बटे एक करोगे माइनस एक तो एक का कोई वैल्यू होती नहीं, इसलिए हमने मिटा दिया इसको, ठीक है, ये हो जाएगा। अब इसके बाद क्या करोगे, लॉग सेकंड वाले क्या लिखोगे, एक्स माइनस टू का मान, ठीक है स्टूडेंट, समझने की बात ये, और क्लियर। फिर थर्ड में आए, इसको जीरो बराबर बनाओगे तो जब इसको बनाओगे तो क्या मिलेगा, एक्स बराबर थ्री मिलेगा, तो तीन रख डालिए, तो ये कितना हो गया, इसको मिटा दो, हाँ तो थ्री, तो यहाँ हुआ थ्री डिवाइड बाई, यहाँ थ्री रखोगे, थ्री में से वन गए टू, यहाँ रखो थ्री में से टू गए वन, तो बस तो वन ना लिखो, ये थ्री में से वन गए टू लिख दिया, चिन्ह प्लस रहेगा, यहाँ तो रखना नहीं है तो ये प्लस कर दिया, और लाग इसके लिए एक्स माइनस थ्री का मान लगा दीजिए, अब प्लस थ्री हर बार जोड़ दीजिए। ये क्वेश्चन बिल्कुल ईजी हो गया स्टूडेंट, ठीक है, इस प्रकार से आप कर ले, यही आपका आंसर हो गया। अब पावर में लिख जाते हो तो ये पावर ले सकते हो ऊपर, यहाँ ऊपर ले जा सकते हो, इसको ऊपर ले जा सकते हो, नहीं ज़्यादातर ऐसे ही उत्तर रहता है, इसी प्रकार से तुम कर दो। वैसे भी डिवाइड में है, भिन्न के रूप में है ये कोफिशिएंट, तो उसमें पावर में लिखने का सकता नहीं है, ठीक है। अब करना चाहो तो अगर उत्तर दिया है विकल्प में कोई पावर में डिवाइड के रूप में, तो ऐसे कर लीजिए, ला की प्रॉपर्टी लगा करके, ठीक है। तो इस प्रकार से ये हमने सुपर शॉर्ट के माध्यम से बता दिया, इसको हमने विस्तार से भी पार्शियल फ्रैक्शन करके बता दिया, तो उसको दोनों प्रकार से आप कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, question number fifth, question number fifth है integration two x divide by x square plus three x plus two, ठीक है स्टूडेंट, ये क्वेश्चन देखिए, इसको आप कैसे करेंगे, सबसे पहले देख लें, इसको तो ऊपर मिटा देते हैं, ठीक है स्टूडेंट।
देखिए नीचे क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, तो सबसे पहले अगर ये पार्शियल फ्रैक्शन से हल करना है और पार्शियल मस्ट होगा, क्यों? वैसे तो एक तरीका इसका स्टूडेंट और हो सकता है, जैसे हमने बताया कि नीचे वाले डिनोमिनेटर का डिफरेंशियल अगर ऊपर मिले तो नीचे वाले को लॉग में लिखा जाता है, और अगर ना मिले कांस्टेंट में, ना कांस्टेंट नहीं मिल रहा है तो कांस्टेंट को जोड़ा घटाया जा सकता है। तो इसका डिफरेंशियल कितना, टू एक्स प्लस थ्री होगा, तो टू एक्स देखो मिल रहा है, थ्री नहीं मिल रहा है तो आप प्लस थ्री जोड़ दीजिए, आप प्लस मान प्लस थ्री जोड़िए, थ्री घटा दीजिए, ये थ्री एक में जोड़ दीजिए घटा दीजिए, तो जोड़ देंगे तो जोड़ जो आएगा टू एक्स प्लस थ्री अपान इतना, फिर माइनस थ्री अपान इतना करके, और फिर पिछला वाला फार्मूला लगा दीजिए, इसको परफेक्ट स्क्वायर बना के वहाँ से भी आ जाएगा। ठीक है, आप समझ गए होगे। ठीक है, तो इसको बना लिख के कर सकते हो। अच्छा, यहाँ पर हम इसको पार्सल से लगा रहे हैं तो उसी से लगा दे रहे हैं। ठीक है, तो इसका तो फैक्टर करना पड़ेगा, इसका फैक्टर क्या होगा, कर लीजिए, एक्स स्क्वायर प्लस थ्री किसमें तोड़ोगे, टू एक्स प्लस एक्स में, और प्लस टू, जानते हो सब लोग, तो कॉमन एक्स कॉमन हो जाएगा, तो एक्स प्लस टू, यहाँ से वन कॉमन, तो एक्स प्लस टू, अभी दोनों से कॉमन है, जानते हो फैक्टर में दोनों से मिलना चाहिए तभी जानो सही है। ठीक है, तो एक्स प्लस टू मिल रहा है, तो एक्स प्लस वन, ये इसका फैक्टर हो गया। तो यहाँ इसको लिख दीजिए integration two x divide by x plus two into x plus one d x. ठीक है स्टूडेंट, अब कर लोगे। अब इसका आप पार्शियल फ्रैक्शन कर लीजिए, तो थोड़ा सा पार्शियल फ्रैक्शन बता दूं, फिर आप लोग कर लीजिए। अब इसको मेरा, मुझे उम्मीद है कि आप लोग कर लोगे अब इसको। ठीक है, इसको पूरा मैं ना बताऊं तभी आप कर सकते हो, है ना स्टूडेंट, तो ऐसे करता हूँ। ठीक है, तो ए अपान, अच्छा इसमें चाहे आगे पीछे कुछ हो सकता है, नहीं सोचो कि दो हो पहले छोटा बड़ा, इसमें कुछ मतलब है, चाहे पहले जो लिखना चाहो लिख सकते हो। तो एक्स प्लस टू और सेकंड वाले का b upon x plus one. ठीक है स्टूडेंट, अब बाकी उसी पर कर लोगे, एलसीएम करके ए बी का मान निकाल लोगे, यहीं रख दोगे, integration कर लोगे, फिर इस प्रकार इसका कर लोगे और लाग में आएगा तो ना इस प्रकार से हो जाएगा। तो इसका हम, हमें पूरा उम्मीद है कि आप लोग कर सकोगे। एक मैं पार्शियल फ्रैक्शन थोड़ा और बता दूं, क्योंकि अगले सवाल में उसका भी उपयोग पड़ेगा, तो आप लोग होमवर्क में के रूप में आप करते रहोगे, तो उसको थोड़ा ध्यान दो। पार्शियल फ्रैक्शन का एक तरीका और, जैसे स्टूडेंट इस टाइप का हो, x upon x plus one का square into x minus two ऐसा हो, तो इसका आप कैसे फैक्टर करेंगे, पार्शियल फ्रैक्शन के द्वारा कैसे करेंगे। यहाँ स्क्वायर लगा हुआ है तो ध्यान दें, तो ए अपान पहले लिखेंगे, अब इसमें स्क्वायर है तो एक बार में स्क्वायर नहीं लगाएंगे, पहले a upon x plus one करेंगे, फिर सेकंड बार बी अपान करेंगे तो क्या लिखेंगे, उसमें स्क्वायर लिख देंगे, यानी एक्स प्लस वन का स्क्वायर।
ठीक है। एक बार यहाँ लिख दिए बिना स्क्वायर किए, और इस सेकंड वाले में बी करके एक्स प्लस वन को स्क्वायर लिख दिए, फिर इसमें स्क्वायर नहीं है तो कोई मतलब नहीं, c upon x minus two, इस प्रकार। अब बाकी फिर वही प्रोसीजर चलेंगे, डिवाइड कर एलसीएम ले लेंगे, एक बारी बारी से फैक्टरों को जीरो के बराबर कर लेंगे, मान रखते जाएंगे तो ए बी सी का मान आ जाएगा, फिर इसका Integration कर लेंगे, ठीक है, तीन पार्ट में हो जाएगा। तो एक ये भी पार्शियल फ्रैक्शन हुआ, पार्शियल फ्रैक्शन का दूसरा मेथड, वो पहला मेथड था, ये दूसरा मेथड हो गया, हाँ, मेथड है ये किसका, पार्शियल फ्रैक्शन का, जानते हो तुम लोग। अब इसी में एक मेथड और बताता हूँ, तीसरा मेथड। तीसरा ये है, अब इधर के मिटा देता हूँ नीचे वाले को, ये नियम बताए रहूँगा तो नेक्स्ट जब हम इसको बताएंगे तो आप लोग अपने से भी कुछ कर ले जाओगे, हैं, तो हमको बताना नहीं पड़ेगा, जितना हो सके वो आप लोग अपने से भी करते चलो। तो अगला एक टॉप वो है, पॉइंट है, अगर इस टाइप का है, यानी x divide by x square plus one into x minus one, ऐसा है स्टूडेंट, इस प्रकार का है। तो इसको कैसे फैक्टर करोगे, इसमें क्या देख, इसमें इसमें क्या फ़र्क है, देखो इसमें एक्स में स्क्वायर लग गया है, इसमें होल में स्क्वायर था, ये तो फैक्टर ये लीनियर लीनियर माने समीकरण है, जबकि लीनियर ये क्वाड्रेटिक है, और इसका फैक्टर आप कर भी नहीं सकते हो एक में। अगर ये माइनस होता तो x plus one x minus one में तोड़ भी लेते तो सिंगल पावर हो जाता, लेकिन यहाँ तो मजबूर नहीं कर सकते। तो क्या करेंगे, ध्यान क्या नियम होता है, जो स्क्वायर रहे जिसका फैक्टर ना हो पावे उसमें, तो, तो सबसे पहले स्टूडेंट सिंगल पावर तो लिखो, पहले पहले इसको लिखो, इसको बाद में करना, ठीक है। तो a upon x minus one ऐसा, फिर प्लस जिसमें स्क्वायर रहे और उसका फैक्टर ना हो सके, यानी प्लस रहे तभी नहीं हो पाएगा फैक्टर, तो उसके लिए क्या करेंगे, ध्यान दीजिए, बी उसके साथ वेरिएबल एक्स लगा देते हैं और प्लस अगला कांस्टेंट सी, तो नहीं बी एक्स प्लस सी लिख देते हैं, ठीक है, और डिवाइड बाई उसको उतार लेते हैं एक्स स्क्वायर प्लस वन, इस प्रकार से। अब बाकी फिर उसी प्रकार से एलसीएम करते हैं, फैक्टरों को जीरो के बराबर करते हैं। अच्छा ध्यान रहे, अगर फैक्टर जीरो पर करने पर उधर पक्षांतर कर, अगर रूट के अंदर निगेटिव आ रहा हो तो ऐसे फैक्टर को जीरो के बराबर नहीं करोगे, फिर वहाँ क्या करोगे, फिर दोनों पक्षों के गुणांकों की तुलना करके ए बी सी की वैल्यू निकाली जाती है। ध्यान दीजिएगा, वही बताऊंगा अभी मैं। तो इस प्रकार से पहले आप पार्शियल फ्रैक्शन की मेथड तो समझ जाओ कि स्क्वायर रहेगा तो इस प्रकार से करेंगे बी एक्स, किसका, स्क्वायर वाले का, इसमें नहीं, सिंगल वाले नहीं, सिंगल तो ए अपान लिख दिया, ए अपान एक्स में ये जो स्क्वायर वाला पावर है उसमें हम b x plus c divide by कैसे कर देंगे। एक रूल इसका और भी समझ लीजिए ताकि आप लोग आराम से कर लें। अगला रूल ये है, जैसे मान लीजिए थ्री एक्स प्लस वन है divide by x plus one है मान लिया जाए, और अगला लिख दिया है एक्स स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर, ऐसा लिख दिया गया है एक्स, हाँ इस प्रकार से कुछ भी हो सकता है, वन, वन हो या टू कुछ भी हो, ध्यान दें। अब स्टूडेंट ध्यान दें, इसमें समझिए, इसका ये पावर स्क्वायर एक्स का स्क्वायर है, क्वाड्रेटिक है, इसमें प्लस लगा हो, इसको आप सिंगल में नहीं बदल सकते, अगर माइनस होता तो कर लेते, प्लस है नहीं कर सकते, ये क्वाड्रेटिक है तो इसका कैसे तोड़ेंगे पार्शियल फ्रैक्शन में। अच्छा, इससे मतलब नहीं, ध्यान इतने जरूर ध्यान देना है कि ऊपर वाला पावर नीचे वाले पावर से कम रहे, नीचे वाले पावर ज़्यादा रहे, अर्थात भाग ना जा सके। अगर भाग जा जाएगा तो पहले भाग कर लेंगे, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, तो नहीं जा पाएगा तो क्या लिखे, a upon x plus one, ठीक है। अब इसमें जरा ध्यान दी, अच्छा इसमें इसमें क्यों नहीं लगाया, क्योंकि तो सिंगल पावर है तो लीनियर है, इसलिए इतने लिखेंगे। प्लस ये क्वाड्रेटिक है, द्विघात का है, इसमें लीनियर नहीं बन सकता, तो ऐसे केसेस में बी एक्स प्लस सी लिखा जाता है। डिवाइड बाई बोलो एक्स स्क्वायर प्लस वन। अब स्क्वायर नहीं लगाएंगे यहाँ, तो स्क्वायर ये दो बार है ना, ये मैंने क्वाड्रेटिक पर, पर, पर दो बार लिखा हुआ है। आगे फिर प्लस करेंगे, बी एक्स प्लस सी हो चुका, सी क्या किया होता है डी, तो इस डी एक्स प्लस ई। अच्छा ऐसा क्यों लिखा, क्योंकि स्क्वायर पावर है, तो फिर लिखेंगे यहाँ पर एक्स स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर। आगे क्यूब होता तो एक बार और जानता, F x plus E F G, मैंने F x plus g divide by x square plus one का होल क्यूब लिखना पड़ता, क्यूब होता तो। इस फिर इसका एलसीएम लेंगे, जैसे मैंने बताया है कि जो कुछ को फैक्टर को जीरो बराबर कर लीजिए, और कुछ ऐसे फैक्टर जिसको जीरो बनाने पर एक्स का मान जो निकलता है वो रूट के अंदर निगेटिव आता है, उसको जीरो बराबर नहीं करोगे, उसको आपस में गुणा करके गुणांक की तुलना करके एबीसी की वैल्यू ज्ञात करोगे। तो इस प्रकार से देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट था, इसको भी बता दिया। इस प्रकार से पार्शियल फ्रैक्शन के चार पांच जो रूल्स हैं इनको आप जरूर जाने रहें तो आपको Integration करने में बहुत सहूलियत रहेगी, ठीक है। तो इस प्रकार समझ लें, तो फिर हम आपको आगे इसको समझाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपको अगले वीडियो में बताएंगे। Thank you.